नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है 10 जून गुरुवार दोपहर सवा दो बजे राजस्थान की 12 बड़ी खबरें। इस साल का पहला सूर्य ग्रहण आज 10 जून को है। इस दिन ज्येष्ठ मास की कृष्ण पक्ष की अमावस्या तिथि है। आज शनि जयंती और वट सावित्री व्रत भी है। ये ग्रहण दोपहर एक बजकर बयालीस मिनट पर लगेगा और शाम छह बजकर इकतालीस मिनट पर खत्म होगा। ये ग्रहण वृष राशि और मृगशिरा नक्षत्र में लगेगा, इसलिए इस राशि के जातकों को ग्रहण काल के दौरान कुछ परेशानियों से गुजरना पड़ सकता है। अलवर जिले भर में बड़ पूजन अमावस्या पर गुरुवार को महिलाओं ने बड़ के पेड़ की पूजा कर परिवार की खुशहाली के साथ कोरोना से मुक्ति की कामना की। संक्रमण के बीच महिलाएं घरों से बाहर निकली। बड़ के पत्ते लगे कपड़े पहनने का आकर्षण भी दिखा। पहली बार महिलाओं ने बड़ पूजा कर महामारी से मुक्ति मांगी है। कोरोना संक्रमण के कारण काफी महिलाओं ने घरों में रहकर ही पूजा की। दौसा क्षेत्र के किसानों के लिए खबर है कि मानसून आने से पहले अपने खेतों की जुताई कर बुआई के लिए तैयारी कर लें और मूंग व मूंगफली बुआई के लिए पलाव शुरू कर दें, क्योंकि मूंगफली की बुआई का समय 1 से 15 जून के बीच सही माना गया है। कृषि अधिकारियों का कहना है कि बुआई के लिए तापमान 40 डिग्री से कम होने देना चाहिए। अमूमन बारिश आने से पहले की जाने वाली मूंगफली की बुआई से पहले खेत में 2 से 3 बार हल्की जुताई कर लें, उसके बाद पलाव शुरू करें, इससे अच्छी पैदावार होगी। पुलिसकर्मियों की फील्ड पोस्टिंग देने से पहले उनके पिछले कार्यकाल का फीडबैक आवश्यक रूप से लिया जाएगा। बुधवार को सीएमआर पर कानून व्यवस्था की समीक्षा बैठक में मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने इसके निर्देश दिए। उन्होंने कहा कि फील्ड में पोस्टिंग के बाद आमजन के बीच से निरंतर फीडबैक प्राप्त करने का एक सिस्टम तैयार किया जाए, जिसकी प्रभावी मॉनिटरिंग गृह विभाग करे। नाराजगी की चर्चाओं के बीच पूर्व डेप्यूटी सीएम सचिन पायलट कांग्रेस के 11 जून को प्रस्तावित महंगाई के खिलाफ प्रदर्शन की तैयारी को लेकर बुधवार को हुई वर्चुअल बैठक में शामिल हुए। वर्चुअल बैठक में 11 जून को पेट्रोल पंपों पर कांग्रेसी नेताओं और कार्यकर्ताओं के प्रदर्शन पर रणनीति पर मंथन हुआ। लंबे अरसे बाद पायलट गहलोत के साथ वीसी में जुड़े। वर्चुअल बैठक में सुझाव देते हुए सचिन पायलट ने कहा, पेट्रोल डीजल के साथ गैस की बढ़ती कीमतों के खिलाफ कांग्रेस को जन आंदोलन चलाना होगा। राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड ने एक सप्ताह बाद भी 10वीं और 12वीं के विद्यार्थियों को प्रमोट करने की पॉलिसी तय नहीं की है। सरकार ने 2 जून को इन दोनों कक्षाओं की परीक्षाएं रद्द कर विद्यार्थियों को प्रमोट करने का निर्णय लिया था। इसके बाद शिक्षा विभाग और बोर्ड को प्रमोट करने की पॉलिसी तय करनी थी। बुधवार को शिक्षा मंत्री गोविंद सिंह डोटासरा ने इस मामले को लेकर अधिकारियों से चर्चा की और बोर्ड को निर्देश दिया कि एक कमेटी बनाकर फॉर्मूला तय कर इसका प्रस्ताव जल्दी भिजवाया जाए। कोरोना की तीसरी लहर से पहले ही इस महामारी से उबर चुके बच्चों में नया खतरा पैदा हो गया है। बीते 6 माह में ही प्रदेश में कोरोना से उबर चुके 500 बच्चों में मल्टी ऑर्गन फेल होने के मामले सामने आए हैं। इसे मल्टी सिस्टम इन्फ्लेमेटरी सिंड्रोम कहा जा रहा है। जयपुर के जेके लोन में ही बीते 50 दिन में ऐसे 60 मामले सामने आए हैं, जिनमें से 8 बच्चे तो जान भी गंवा चुके हैं। इसके अलावा जयपुर के ही अन्य निजी अस्पतालों में भी इस डिजीज के 34 बच्चे भर्ती हैं।
भरतपुर में ऑनलाइन ठगों ने पहले कॉल करके ऐप डाउनलोड करवाई, फिर एक महिला के बैंक खाते से अठारह हजार चार सौ रुपये पार कर लिए। अनाह गेट पत्थर की टाल पर रहने वाले राहुल का कहना है कि उसने 18 मई को पत्नी तेजस्विनी अग्रवाल के मोबाइल से स्नैपडील पर पाँच सौ तिरालीस रुपये का सामान ऑर्डर किया था, लेकिन वो सामान पसंद नहीं आया। इस पर पैसा वापस मंगवाने के लिए मैसेज किया था। इसके बाद पत्नी तेजस्विनी अग्रवाल के मोबाइल पर एक कॉल आया, साथ ही व्हाट्सएप पर एक लिंक भी भेजा गया। ऐप डाउनलोड होते ही बैंक खाते से अठारह हजार चार सौ रुपये कट गए। क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटीज़ रैंकिंग में एक भी आईआईटी टॉप 100 में जगह नहीं बना सकी। रैंकिंग कुल 100 अंकों के आधार पर की गई थी। आईआईटीज 50 अंक भी हासिल नहीं कर पाई। आईआईटी बॉम्बे ने ओवरऑल छियासी दशमलव चार, दिल्ली ने पैंतालीस दशमलव नौ, मद्रास ने अड़तीस दशमलव एक, कानपुर ने छत्तीस दशमलव चार, खड़गपुर ने छत्तीस दशमलव तीन, गुवाहाटी ने अट्ठाईस दशमलव तीन और रुड़की ने 28 स्कोर किया। अंतर्राष्ट्रीय शिक्षक व छात्रों की कैटेगरी में आईआईटीज तीन अंकों से अधिक स्कोर नहीं कर पाई। अजमेर स्थित सूफी संत हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन हसन चिश्ती की दरगाह में लगी दान पेटियां खोली गई। इन दान पेटियों से सोलह लाख एक हजार चार सौ ग्यारह रुपये की राशि निकली। दरगाह कमेटी ने इस राशि को बैंक में जमा कर दिया है। ख्वाजा साहब के उर्स के पहले अंतिम बार ये दान पेटियां खोली गई थी। हाईकोर्ट ने पशुधन सहायक के लगातार तीन भर्तियों में सहरिया वर्ग के लिए आरक्षित पदों को सामान्य वर्ग से नहीं भरने पर पशुपालन सचिव व कर्मचारी चयन बोर्ड सचिव से जवाब देने के लिए कहा है। अदालत ने इनसे पूछा है कि जब सहरिया वर्ग के आरक्षित पदों के लिए अभ्यर्थी नहीं हैं तो इन्हें सामान्य वर्ग से क्यों नहीं भरा जा रहा। अदालत ने यह निर्देश खेमचंद शर्मा की याचिका पर दिया। भरतपुर में आरबीएम और जनाना में लगाए गए संविदा कर्मियों का पीएफ और ईएसआई राशि जमा नहीं कराने वाली प्लेसमेंट एजेंसी आरएस एंटरप्राइजेस को ब्लैक लिस्ट कर दिया गया है। इससे पहले प्लेसमेंट एजेंसी को कई नोटिस भी दिए जा चुके हैं। आरबीएम अस्पताल की पीएमओ डॉक्टर जिज्ञासा साहनी ने बताया कि प्लेसमेंट एजेंसी के माध्यम से लगाए गए संविदा कर्मियों के अप्रैल तक के मानदेय का भुगतान मेडिकल रिलीफ सोसाइटी के फंड से एजेंसी को किया जा चुका है। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।
SBT News के और भी वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।